Hello my lovely students, welcome back to my YouTube channel ScienceByDeeba. इस वीडियो में हम लोग पार्ट टू को डिस्कस करेंगे Chapter 4 का, ठीक है, जिसका नाम क्या था Linear Equation in Two Variables। इसका पार्ट वन मैं ऑलरेडी पढ़ा चुकी हूँ। अगर ये वीडियो आप फर्स्ट टाइम अपने स्क्रीन पर देख रहे हैं तो फटाफट जाकर इसको LIKE SHARE AND SUBSCRIBE कर देना एंड बेल आइकन को हिट कर देना ताकि जब भी मैं कोई वीडियो डालूँ तो आप तक टाइमली नोटिफिकेशन आता रहे। चलिए without wasting a time let's start. Part one मैंने ऑलरेडी बता दिए हैं, अब मैं पार्ट टू को बताऊंगी, ठीक है। देखो ये आपको स्क्रीन पर दिख रहा होगा कि लिखा गया है graph of linear equation in two variable. हमें Linear Equation का जो है ग्राफ प्लॉट करना है। कैसे प्लॉट करना है, देखो हमारे पास ये दिया हुआ है एक्स वाई, ठीक है, ये हमारे पास दिया हुआ है। अब देखो यहाँ पे हम लोग कैसे लिखते हैं कोऑर्डिनेट बनाने के लिए, एक्स कॉमा वाई तो लिखते हैं, तो इसमें एक्स की वैल्यू एंड वाई की वैल्यू क्या आई हुई है, देखो ये है हमारा जीरो थ्री, ठीक है। अगर इसको हम लोग, अ, यहाँ पर प्लॉट कर लेते हैं, देखो हमारे पास डायग्रा-, अ, प्लॉटिंग के लिए ये ग्राफ दिया रहता है, ये आप बना लोगे, ठीक है। पहले हम लोग इसके जो है कोऑर्डिनेट लिख लेते हैं। Then second वाला क्या है टू कॉमा टू, थर्ड वाला क्या है फोर कॉमा वन, ठीक है। अब देखो ये जो ग्राफ बना हुआ है इसमें हम लोग नंबरिंग कर लेते हैं। मैंने पहले से ही इसको प्लॉट कर लिया था ताकि आपको ज़्यादा टाइम वेस्ट ना हो। अब ये एक्स एक्सिस वाला जो पार्ट है, this is x and this is x dash, ठीक है। यानी इधर वाले पार्ट में जितना भी नंबर होगा वो आपका प्लस में होगा, इधर वाले पार्ट में जितना भी नंबर होगा वो आपका माइनस में होगा, और ये वाले पार्ट में वाई में इधर प्लस में होगा और नीचे वाले जितने नंबर होंगे ये माइनस में होंगे। ये बात तो आपको पता है ना। चलो नंबर कर लेते हैं। ये आपका बीच में क्या है जीरो, then ये one two three four five six seven, ठीक है। अब इधर कर लेते हैं minus one minus two minus three minus four minus five minus six, ठीक है। अब इधर कर लेते हैं one two three four five, ये आपका वाई एक्सिस था, ये आपका वाई डैश यानी माइनस में चलेगा, that is minus one minus two minus three minus four minus five. अब देखो पहले किसको आपको करना है, इसको आपको प्लॉट कर, तो यहाँ पे देखिए वाई डैश में हमारा सारा माइनस में आ गया। अब ये जीरो और थ्री की बात कर रहे हैं तो इसको देखो कहाँ पे पॉइंट रखेंगे। पहले मैं इसका कलर चेंज कर लेती हूँ जिससे आपको आसानी रहेगी। मैंने ग्रीन ले लेना है, ठीक है। अब जीरो का मतलब क्या है, ये आपका एक्स है, तो यहाँ पे ये जीरो वाली बात आ गई, ठीक है। अब थ्री, थ्री मतलब वाई, this one, ठीक है।
ये पहला पॉइंट ये वाला आ गया। अब दूसरा देखते हैं टू कॉमा टू, टू ये वाला एक्स है, ये वाला वाई, तो एक्स में पहले टू यहाँ पर आएगा और वाई में टू कहाँ आ जाएगा, यहाँ, ठीक है। नाउ इसमें हम लोग देख लेते हैं एक्स क्या है फोर, वाई क्या है आपका वन, तो one two three four, four ये है, वाई वन, ये वाला वाई फोर पे वन यहाँ पे, ठीक है। देखो ये तीनों पॉइंट आ गए। अब हम लोग अपना स्केल ले लेते हैं रू-, रूलर। अब इससे कि, अ, तीनों पॉइंट को मिलाकर एक लाइन खींच लेंगे। चलो देखें, ठीक है, एकदम स्ट्रेट लाइन हमें खींचनी है, ठीक। देखो ये तीनों को कटती हुई लाइन आई, ये हमारी यहाँ पर वैल्यू निकल गई, ठीक है। ये देखो स्ट्रेट लाइन आई है हमारी, ठीक है। I hope so ये आपको क्लियर हो गया होगा। अब देखो जैसे क्वेश्चन क्या है, graph of linear equation in two variable. अब टू वेरिएबल की जब बात आएगी तब क्या होगा, सपोज आपके पास x plus y equals to seven दिया हुआ है, अब ये टू वेरिएबल की बात कर रहे हैं, ठीक है। तो यहाँ पर क्या करेंगे हम लोग, सबसे पहले लेट करेंगे, लेट लेट करें, let x equals to zero से स्टार्ट करते हैं। अब यहाँ पर हम लोग वैल्यू रख देंगे, तो x की वैल्यू जीरो, y ऐसे ही रहेगा सेवन, ठीक है, y इक्वल्स टू सेवन आ गया। तो ये आपका क्या आया, x zero है आपका, y आपका सेवन, एक ये निकल गया, ठीक है। दूसरा हम लोग लेट कर लेते हैं x इक्वल्स टू वन को लेट कर लेते हैं, ठीक है। तो x की वैल्यू क्या लिख देंगे वन, y हमारा ऐसे ही सेवन ऐसे लिख देंगे, y लिखेंगे वन उधर माइनस हो जाएगा, seven minus one and then y equals to six. तो यानी ये आपका क्या आ जाएगा, x की वैल्यू जब हम वन पुट करते हैं तो हमारा y सिक्स निकल आया, ठीक है। अब हम लोग लेट करते हैं x इक्वल्स टू टू, अब टू लिखेंगे plus y equals to seven, y ऐसे लिखा रहेगा, सेवन माइनस टू हो जाएगा y इक्वल्स टू फाइव। तो जब हमारा x टू है तो y हमारा क्या आ जाएगा फाइव। ये बात क्लियर हो गई। देखो तीन हमारे ये निकल गए हैं, वन टू थ्री। अब बस हमें एक ग्राफ को प्लॉट करना है, कैसे करेंगे, सबसे पहले सॉरी ये मैंने क्या करा ये, ठीक है। अब देखो सबसे पहले क्या करना है हमें, ये पॉइंट है जीरो, जीरो कहाँ पे है, पहले हम लोग नंबर कर लेते हैं, नंबर लिख लेते हैं वन टू थ्री फोर, Minus one, minus two, minus three, minus four, minus one, minus two, minus three, minus four, minus five, minus six, one, two, three, four, five, six, seven. देखो हमारा सेवन हमने मैक्सिमम लिया है क्योंकि देखो वाई हमारा मैक्सिमम सेवन है ना, तो इसलिए हमें ये वाला लंबा ड्रॉ करना पड़ा। अब देखते हैं, पॉइंट हो गया। अब ये वाला हमको जीरो एंड सेवन, जीरो तो ये है आपका और वाई क्या है सेवन, यानी one two three four five six seven, यहाँ पर हमारा एक पॉइंट आएगा। ठीक है, ये बात क्लियर। अब सेकंड देखते हैं वन एंड सिक्स, पहले तो जो है आपका एक्स क्या है वन, ये वाला, ठीक है। अब यहाँ पर सिक्स क्या है, one two three four five six, यहाँ पर आया सिक्स आपका, ठीक है। अब क्या है टू कॉमा फाइव, यानी वन टू टू ये है five, one two three four five. अब बस हमें रूलर लेना है और इन तीनों पॉइंट को हमें मिला देना है, एकदम बराबर से करना है, ठीक है। देखो ये कट गया, यस। तो ये हमारा क्या आ गया, ये हमारा आ गया x plus y equals to seven का ग्राफ। ये बात क्लियर हो गई, यस। यहाँ पर तो बात हो रही थी graph of a linear equation in two variables, देखो हमने यहाँ पे निकाल दिया है। अब अगर एक केस ये आता है कि कभी भी आप Linear Equation का जब ग्राफ निकालते हो तो वो हमारा कैसा आता है, स्ट्रेट आएगा, ठीक है। अब स्ट्रेट की बात करेंगे तो आप ये सोचोगे स्ट्रेट मतलब जैसे भी, चाहे चाहे इधर ऐसे बने, चाहे ऐसे बने, चाहे ऐसे बने, कैसे भी बनता है तो वो हमारा स्ट्रेट ही होगा। अब चलो हम लोग देखते हैं नेक्स्ट पॉइंट। अब सपोज हमारे पास equation of linear parallel to the x axis and y axis, अभी तक तो स्ट्रेट पढ़ रहे थे, अब हमें जो है पैरेलल कब हमारा आता है, तो जब सपोज पहले हमारे पास क्या है इन वन वेरिएबल, अभी हमारे पास इन वन वेरिएबल में एक्स माइनस टू लिखा हुआ है, तो अगर हम इसमें एक्स की वैल्यू निकालना चाहें तो ये टू उधर चला जाएगा तो प्लस का हो जाएगा, तो x इक्वल्स टू टू हो जाएगा। अब देखो यहाँ पे y तो है नहीं, इस तरीके के ग्राफ में हमें कार्टेशियन प्लेन इस तरीके से बना, बनाने की कोई भी ज़रूरत नहीं है क्योंकि हमें y का काम नहीं है, ये वन वेरिएबल की बात हो रही है। तो हम क्या करेंगे, इसमें सिंपल सी एक जो है स्ट्रेट लाइन को ड्रॉ कर लेंगे, यानी नंबर लाइन को। और नंबर लाइन में हमें पता होता है कि हम क्या करते हैं, जीरो ऐसे लिखते हैं, इधर वन, इधर टू, इधर थ्री, इधर four and so on, then minus one, minus two, minus three and minus four. और यहाँ पे हमें क्या पॉइंट दिखा रहा है, हमारे पास पॉइंट है एक्स इक्वल्स टू टू, यानी एक्स कहाँ पर है टू पे, तो ये वाला पॉइंट। तो यही हमारा किसका प्लॉट, ग्राफ प्लॉट हुआ है, x minus two equals to zero का, ठीक है। ये बात क्लियर हो गई। चलो अब अगर हम बात करें in two variable, in two variable, अब देखो इन टू वेरिएबल में क्या होगा, जैसे हमारे पास टू वेरिएबल का मतलब x माइनस टू। अब देखो इन टू वेरिएबल में क्या होगा, x minus two equals to zero हमारे पास ये इक्वेशन दी हुई है। अब हमारे पास यहाँ y तो है नहीं, तो हम क्या करेंगे, ये टू वेरिएबल की तो हमें टू वेरिएबल चाहिए होगा, तो हम इसको ऐसे नहीं लिख सकते x plus zero y equals to two, क्योंकि ये माइनस वाला उधर जाएगा तो प्लस में आ जाएगा ना, तो ये इक्वेशन बना सकते हैं, यस बना सकते हो ऑफकोर्स। अब बस इसमें हमने वही काम करना है, लेट कर लेंगे, लेट लेंगे y इक्वल्स टू जीरो से, y zero तो x ऐसे लिखा रहेगा, y zero ऐसे, y की वैल्यू क्या है जीरो इक्वल्स टू टू, तो x इक्वल्स टू टू, जीरो का मल्टीप्लाई जीरो से जीरो उधर जाएगा माइनस का zero, then x equals to two. तो इसमें जो है आपका पहले वाले का क्या आ जाएगा, इसमें आपका आएगा पहला x coordinate and y coordinate में, तो x जब आपका टू होगा तो y आपका जीरो, ठीक है, पहला निकल गया। अब इसी तरीके से हम लोग सारे निकालेंगे, वन टू एंड थ्री, तीन निकालेंगे, ठीक है। चलो अब देखते हैं, ये let y, y equals to zero करा था, अब लेट करते हैं y इक्वल्स टू वन को, तो x प्लस जीरो, y की वैल्यू वन जीरो टू, ठीक है, x zero का मल्टीप्लाई वन से करेंगे हमारा आ गया जीरो इक्वल्स टू टू, तो x इक्वल्स टू हमारा टू, ठीक है, तो यहाँ पर x टू है और y कितना आ गया वन, ठीक है, एक ये आ गई वैल्यू। एक और लेट कर लेते हैं, let y equals to three, so x plus zero, y की वैल्यू थ्री एंड टू, तो x इक्वल्स टू जीरो का मल्टीप्लाई थ्री से जीरो एंड उधर जाएगा तो टू, तो x इक्वल्स टू टू। जब हमारा x जो है y हमने लेट करा था थ्री, तो हमारा x क्या आ गया था टू, तो टू कॉमा टू कॉमा थ्री, ठीक है। अब देखो ये तीन हमें निकल गए हैं। अब हम लोग क्या करेंगे, हम लोग कार्टेशियन प्लेन बनाएंगे। अब कार्टेशियन प्लेन बनाने के लिए इस तरीके से मैंने लाइन ड्रॉ कर ली, ठीक है। अब इसमें क्या करना है, वन टू Three four five x x dash में minus one minus two minus three minus four. ठीक है, अभी तक कर लेते हैं। One two three four Y पे। वाई डैश में क्या हो जाएगा? Minus one minus two minus three minus four. ठीक है, अब चलो अब पॉइंट रखते हैं। पहला क्या है आपका? टू, एक्स यानी टू है, टू ये आ गया। वाई क्या है? ज़ीरो। ठीक है, टू पे वाई ज़ीरो, तो ये हमारा यही वाला पॉइंट रहेगा। ठीक है, कलर चेंज करते हैं। अब सेकेंड वाला है, एक्स क्या है आपका? टू, वाई क्या है? ज़ीरो। थर्ड क्या है? एक्स क्या है? टू, वाई क्या है आपका? थ्री। ठीक है, ये देखिए तीन पॉइंट आए। अब हमको सेम वही करना है, हमें रूलर लेना है और इसको एक लाइन को ड्रॉ कर देना है, तीनों पॉइंट को हमें मिला देना है। ठीक है, देखो ये मैंने पॉइंट को मिला दिया। तो आप ये देख रहे होगे ये जो लाइन आई है ये किसके पैरेलल है? ये y के पैरेलल आ रही है, है ना। तो इससे क्या प्रूफ हुआ हमें कि जब भी हमारा एक वैल्यू ज़ीरो हो एक्स वाई में, या तो एक्स ज़ीरो हो या तो वाई ज़ीरो। देखो यहाँ पे क्या था कि हमने इसको इस तरीके से लिख लिया था like zero y equals to two, ठीक है, बट यहाँ पर वाई था ही नहीं, ठीक है, वो तो मैंने टू वेरिएबल था तो लाने के लिए हमने ज़ीरो वाई कर दिया था। बट अगर कभी भी सपोज आपके पास वाई इक्वल्स टू टू है या y minus two equals to zero है, तब आप ज़ीरो एक्स कर दोगे, यानी एक्स होगा नहीं तो आप उस जगह पे ज़ीरो कर दोगे, ठीक है। तो वैसी कंडीशन में क्या होता है, आपका हमेशा पैरेलल लाइन आता है। यहाँ भी क्या है, parallel to the Y axis. जब हमारा वाई है नहीं तो ये वाई एक्सिस के पैरेलल होगा जो एक्स होगा, और जब हमारा एक्स नहीं होगा तो वो किसके पैरेलल होगा, एक्स एक्सिस के पैरेलल होगा। ठीक है, ये बात क्लियर हो गई। चलो अब आई होप सो ये आपको अच्छे से क्लियर हो गया होगा। अब हम लोग नेक्स्ट वीडियो में या कमिंग वीडियो में जब भी हम मैं वीडियो अपलोड करूंगी तब आपको इसकी एक्सरसाइज करवाऊंगी। ठीक है, thank you so much and keep support me.